हेलो बच्चों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी लोग? तो सभी लोगों की मांग थी कि मैम previous year paper लाइए, मॉडल पेपर लाइए, तो फाइनली जो है आप लोगों का प्रीवियस पेपर आ गया है, ठीक है। आप देख रहे हैं 2020 का यह पेपर है। ऐसे ही मैं सभी सन के previous year paper आप सभी को प्रोवाइड करूंगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं video को। सबसे पहले देखिए 2020 का जो पेपर है उसको देखेंगे, उसके बाद आप लोगों को 2022 का मिलेगा। सभी सन के 2021 में आपका पेपर हुआ ही नहीं था इसलिए उसका नहीं है, ठीक है। और जितने भी पेपर हैं सभी आपको previous year paper आप लोगों को प्रोवाइड कराए जाएंगे, ठीक है। टोटली टेन ईयर्स के पेपर मैं आपको प्रोवाइड करूंगी। सभी पेपर्स में आप लोगों ने देखा है कि समय तीन घंटे पंद्रह मिनट का दिया जाता है। पंद्रह मिनट जो है आपको पढ़ने के लिए दिया जाता है, ठीक है। सत्तर नंबर के पूर्णांक है, तीस नंबर आपको प्रोजेक्ट कार्य के लिए मिलता है, ठीक है। निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। पांच क्वेश्चन जो हैं एक एक नंबर के हैं, ठीक है, उनको आपको करना है। मैंने देखा है बहुत सारे बच्चे हैं सभी में, ठीक है, यहाँ पर गलत लगा दिए, यहाँ पर सही लगा दिए, ऐसे ही करते हैं, ठीक है। आपको ऐसा कुछ भी नहीं करना है। बोर्ड पेपर में आप इसमें से देखोगे कौन सा सही है, ठीक है, जो सही है बस उसी पर आपको टिक मारना है, या तो टिक मारेंगे लिख कर या फिर अपनी कॉपी में लिखेंगे, ठीक है। स्वरूप चतुर्वेदी सफल भेंटवार्ता लेखक हैं, ठीक है, ये ऑप्शन सही है। अगला देखिए, निम्नलिखित कृतियों में से किसी एक कृति के लेखक का नाम लिखिए। तो एक कृति के लेखक का नाम आपको करना है, ध्यान दीजिएगा, प्रश्न को अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। यहाँ से आपको एक नंबर मिलेगा। चार कृतियाँ यहाँ पर दी गई हैं, आपको सिर्फ एक का करना है। यहाँ पर मैं आपको चारों का बता देती हूँ। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, ठीक है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, और झूठा सच यशपाल, ठीक है, यशपाल, और गोदान प्रेमचंद का, ठीक है, मुंशी प्रेमचंद का। और अगला जो है चंद्रगुप्त का, चंद्रगुप्त जो है जयशंकर प्रसाद का है, ठीक है, जयशंकर प्रसाद। ऐसे ही आपको, लेकिन आपको एक करना है, ठीक है, जिसका भी जो भी आता रहेगा उसको करना है। देखिए आप लोगों के लिए कितनी सुविधाएं हैं, चार ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है, चारों में से एक तो आपको आता ही होगा। अगला देखेंगे तीसरा, यानी कि पहले का ग, दीपदान एकांकी के लेखक का नाम क्या है? तो दीपदान एकांकी के लेखक का नाम रामकुमार वर्मा है, ठीक है, रामकुमार वर्मा। अगला जो है, क्या भूलूं क्या याद करूं, क्या भूलूं क्या याद करूं किस विधा पर आधारित है? तो यह हरिवंश राय बच्चन की जो है आत्मकथा है, उन्होंने लिखा हुआ है, आत्मकथा है, ठीक है। विधा पूछा है यानी आपको आत्मकथा लिखना है। क्या भूलूं क्या याद करूं, आत्मकथा, ठीक है। दूसरा जो है, शुक्ल युग की किसी एक पत्रिका का नाम लिखिए। तो शुक्ल युग में जो है दो पत्रिकाएं लिखी गई हैं, एक तो आपका है नागरी प्रचारणी समिति और दूसरा है साहित्य संदेश। आपको जो सही लगे उसको लिख लीजिएगा, ठीक है। मैं तो कहूँगी साहित्य संदेश नोट कर लीजिए, उसको लिखिएगा, ठीक है, क्योंकि सरल है।
चलिए अब देखिए दूसरा जो क्वेश्चन होता है, ठीक है, आपको दो विशेषताएं पूछा जाता है, जो आपका रीतिकाल आधुनिक काल जो है इससे, ठीक है, आधुनिक काल में सभी काल आते हैं, यानी कि छायावादी काल, प्रयोगवादी काल, प्रगतिवादी काल, ठीक है, तो सारे मैं इंपॉर्टेंट करा दूंगी, ठीक है, आप लोगों को ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट जो होते हैं, दो दो विशेषताएं मैं आपको बता दूंगी, आपको करना है। यहाँ पर देखिए रीतिकाल की दो प्रमुख विशेषताएं क्या हैं, तो रीतिकाल की प्रमुख विशेषताएं हैं, पहला डालेंगे आचार्यत्व प्रदर्शन, ठीक है, और दूसरी जो विशेषता है सिंगार प्रियता, ठीक है, सिंगार प्रियता। और आप लोगों को पता है कि नहीं है, आप रीतिकाल को जो है सिंगार काल भी कहा जाता है, ठीक है, का वहाँ से आपको दो नंबर मिले, ठीक है, दो विशेषताएं आपने बताया तो दो नंबर मिले, अगर आप एक विशेषता बताएंगे तो एक नंबर मिलेगा। प्रगतिवादी युग की दो प्रमुख प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए, ठीक है, तो प्रमुख प्रवृत्तियां, विशेषताएं और प्रवृत्ति एक ही हैं, जो भी पूछेगा कंफ्यूज नहीं होना है, उसी को लिखना है, ठीक है। तो इसकी जो दो विशेषताएं हैं उसमें पहला है शोषितों, शोषितों के प्रति सहानुभूति, ठीक है, सहानुभूति किसके प्रति, शोषितों के प्रति, ठीक। अगला जो है दूसरा विशेषता जो है वो, ठीक है, इस इनकी कृति में सामाजिक यथार्थ का चित्रण किया गया है, ठीक है। चलिए अगला देखेंगे, गीतावली के कवि का नाम लिखिए, तो गीतावली के कवि हैं तुलसीदास, ठीक है, गीतावली के कवि तुलसीदास जी हैं। चलिए चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पे टेन इयर्स के पेपर मैं सॉल्व सहित आप सभी को दूंगी, ठीक है, आप लोग इसको देखिए और सॉल्व करने का प्रयास भी कीजिए। तीसरा जो प्रश्न है, यहाँ पर आपको छः नंबर मिलता है। यहाँ पर गद्यांश दिया होता है, गद्यांश को पढ़कर आपको तीन प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, निम्नांकित गद्यांशों में से किसी एक के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ आप गद्यांश पढ़ेंगे, उसके बाद नीचे में देखिए तीन प्रश्न दिए गए हैं, तीनों प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं, ठीक है। तो गद्यांश आप पढ़ेंगे, हे भगवान तब के लिए विपद के लिए इतना आयोजन, यह आप अगर पढ़े हुए हैं तो आसानी के साथ समझ जाएंगे कि कौन सा गद्यांश है, ठीक है। इतना तो आप पढ़ ही लीजिएगा कि गद्यांश को पहचान सके, ठीक है। तो दो नंबर आपको संदर्भ में ज़्यादा लिखना भी नहीं है, दो नंबर आपको वहाँ से मिल गए। ये है आपका ममता पाठ से, ठीक है, मैं बता देती हूँ, आप लोग करिएगा व्याख्या। और लेखक हैं इसके जयशंकर प्रसाद, ठीक है, जयशंकर प्रसाद, ठीक है। इतना लिखने के बाद आपको मैंने जो है संदर्भ लिखना भी बताया है एक video में, आप लोग उसको देखिएगा।
ठीक है, यहाँ से दो नंबर मिल गए। दूसरा प्रश्न आपका क्या है, देखिए, गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो दूसरे प्रश्न का आंसर आपको यहाँ से देना है, ठीक है, यहाँ से देखिए यहाँ तक का आपको व्याख्या करना है। हेडिंग डालेंगे, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, ठीक, रेखांकित अंश की व्याख्या, ठीक है, उसके बाद व्याख्या करेंगे। उसके बाद यहाँ पर तीसरा प्रश्न जो है, उपर्युक्त गद्यांश में किस कार्य को ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध बताया गया है। तो यहाँ से आपने जो पढ़ा होगा कौन से कार्य को ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध बताया गया, उसका आंसर देंगे, ठीक है। और इसको मैंने पढ़ाया भी है तो आप लोग उसमें जाकर देख सकते हैं। चलिए दूसरा देखिए, यहाँ पर अथवा करके भी दिया जाता है, यहाँ ख करके दिया है लेकिन अथवा रहता है, ठीक है, पेपर में अथवा रहता है। अगर आपको ऊपर वाला नहीं आता है तो नीचे वाला कर सकते हैं। देखिए, जहाँ बेरहमी वहीं दया का समुद्र भी उमड़ पड़ा है, जहाँ पाप है वहीं क्षमा का सोता फूट पड़ा है। राजा और कंगले बिलासी और भिक्षु नर, पूरा पढ़ेंगे आपको समझ में आ जाएगा कि कौन से चैप्टर से ये है। तो मैं आपको बता दूं, यह जो है अजंता पाठ से है, ठीक है, अजंता पाठ से है। और भगवत शरण उपाध्याय जो हैं इसके लेखक हैं, भगवत शरण, ठीक है, इसके लेखक हैं। अब तीन प्रश्न यहाँ भी दिए गए हैं, आपको तीन प्रश्न करने हैं, ठीक है। चौथा, निम्नांकित पद्यांशों में से किसी एक की संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए तथा काव्य सौंदर्य लिखिए। अब संदर्भ के लिए आपको एक नंबर मिलेगा, व्याख्या के लिए चार नंबर, काव्य सौंदर्य के लिए एक नंबर, ठीक है। कोई भी अगर आप छोड़ते हैं तो आपका उतना नंबर कट जाएगा, ठीक है। और देखिए, लाल चेहरा है नहीं फिर लाल किसके लाल खून नहीं, यह आपका जो है जवानी से है, लेकिन 2020 में आया है, ठीक है, इस बार आपके सिलेबस में नहीं है, 2023 के सिलेबस में यह नहीं है, ठीक है, तो इसको छोड़ देते हैं। दूसरा जो है, बुरो बुराई जो तजय तो चितु खरो डरातु, जो निकलंकु मयंकु लख गनय लोग उत्पातु, यह आपका जो है बिहारी लाल के द्वारा लिखा गया है, ठीक है, बिहारी लाल के द्वारा लिखा गया है। और है कहाँ से यह? यह बिहारी लाल के द्वारा लिखा गया है और यह जो है नीति से लिया गया है, ठीक है, नीति से, भक्ति और नीति जो है बिहारी लाल के द्वारा लिखा गया है, तो नीति से यह लिया गया है, ठीक है। आगे चलेंगे, पांचवा जो क्वेश्चन है जीवन परिचय का है, ठीक है। यहाँ पर आपको लेखक का जीवन परिचय लिखने से दो नंबर मिलेगा और उसकी एक रचना का नाम एक नंबर, ठीक है। तो जैसा भी लिखेंगे आपको उस तरह से नंबर मिलेगा। यहाँ पर तीन लेखक दिए गए हैं, ठीक है, और मैं आपको बता दूं कि तीनों लेखक इम्पॉर्टेंट हैं, ठीक है। और आप ऐसा भी कर सकते हैं कि जयशंकर प्रसाद, रामचंद्र शुक्ल और आप भगवत शरण उपाध्याय का जीवन परिचय, तीन लेखकों का, तीन लेखकों का जीवन परिचय याद कर लीजिए, ठीक है, चाहे आप समझ लीजिए। जीवन परिचय बहुत नहीं लिखना होता है, ठीक है, आप एक पेज में जीवन परिचय को कंप्लीट कर सकते हैं बोर्ड एग्जाम में, ठीक है।
सिर्फ उनका जीवन लिखना है, कब वो पैदा हुए थे और उनके माता-पिता का क्या नाम है और उनकी शिक्षा दीक्षा कैसे हुई, कैसे उन्होंने अपनी शिक्षा को पूरा किया, ठीक है। इस तरह से जीवन परिचय, उसके बाद उनकी एक रचना कोई भी लिख दीजिए, ठीक है। ख देखिए, पद्यांश से, पद्य से जो है जीवन परिचय आपको लिखना होता है, वही कार्य यहाँ भी है। तीन लेखकों का जीवन परिचय है। पद्यांश के लेखकों का जीवन परिचय मैं आपको बता दूंगी कौन-कौन से इंपॉर्टेंट हैं, उनको आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। छठा जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। यह आपके संस्कृत से होता है, यानी हिंदी में जो अनिवार्य संस्कृत होती है उससे होता है, ठीक है। मानम हित्वा प्रियो भवति, क्रोधम हित्वा न शोचति। यहाँ पर आपको सिर्फ संदर्भ लिखना होता है और संस्कृत का अनुवाद करना होता है। अनुवाद के लिए आपको तीन नंबर मिलेगा, ठीक है, और संदर्भ के लिए एक नंबर, ठीक है। जो भी छोड़ेंगे वह नंबर कटेगा। और राइटिंग पर फोकस करिए, ठीक है। लिखना, ये सब पेपर आप लोग मांग कर रहे हैं जिस पेपर की, उस पेपर को जब आ गया है तो आप लोग रेगुलर सॉल्व करिए, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे फिर आपको वह याद भी होता रहेगा। और मैं आपको बता दूं, अगर आपने टेन ईयर का पेपर जो है तैयार कर लिया, ठीक है, और कोई पढ़ाई नहीं करी, सिर्फ टेन ईयर का पेपर भी तैयार कर लिया, तो भी आपके पचास साठ परसेंट कहीं नहीं गए हैं, ठीक है। मानम हित्वा प्रियो भवति, क्रोधम हित्वा न शोचति। यह आपका कहाँ से लिया गया है? यह आपका जो है जीवन सूत्राण से है, ठीक है, जीवन सूत्राणि, ठीक है। आप संदर्भ में जब इसको बता देंगे जीवन सूत्राणि, एक नंबर आपका फिक्स हो गया। उसके बाद इसका अनुवाद कर देंगे, आपके तीन नंबर यहाँ से मिल गए, ठीक है। सारे के सारे नंबर अगर आपको लेना है, और यहाँ देखिए अथवा करके दिया है, ठीक है, या तो आप इसको करिए या तो इसको करिए, ठीक है। और ये कहाँ से लिया गया है? आम आम स्वीकृत समय इति कथिते तस्मिन् नागरिके सग्रामीण। यहाँ पर आप समझ सकते हैं, अगर ग्रामीण का उपयोग यहाँ पर किया गया है तो जहाँ तक है आपके लेसन में इस तरह से मतलब समझने का प्रयास करेंगे। प्रबुद्धो ग्रामीण, ठीक है, प्रबुद्धो ग्रामीण, तो यह आपका प्रबुद्धो ग्रामीण से लिया गया है, ठीक है। चैप्टर सारे मैंने पढ़ा दिए हैं, ठीक है, और आगे भी जितना बाकी है उसको पढ़ा रही हूँ। तो सभी लोग जो हैं उस चैप्टर्स को भी जाकर प्लेलिस्ट में वीडियो सेव है, आप लोग वहां से जाकर पूरा पढ़िए, ठीक है। जब तक आप व्याख्या को पढ़ेंगे नहीं, अनुवाद कर नहीं पाएंगे। सातवां जो क्वेश्चन है, अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ किया हो कोई एक श्लोक लिखिए। तो आपको दो तीन श्लोक याद करने होंगे, ठीक है, क्योंकि एक श्लोक यहाँ पर आता है, ठीक है, तो आपको कोई और श्लोक लिखना होगा जो यहाँ पर आया है उसको नहीं। अगर मान लीजिए आपने वही याद किया है जो यहाँ पर आया है, इसीलिए दो श्लोक, कम से कम दो श्लोक तो जरूरी है, ठीक है। अगला देखेंगे, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ठीक है। यहाँ पर आपको चार जो हैं यहाँ पर दिए गए हैं, आपको चारों में से सिर्फ दो का, ठीक है, दो का उत्तर देना है। चैप्टर्स को पढ़ेंगे तो आराम से आंसर दे लेंगे। आठवां जो क्वेश्चन है वह आपका आठवें में तीन क्वेश्चन होते हैं, क ख ग, ठीक है। आपको यहाँ पर रस पढ़ना है, सिर्फ यही दो रस आपको पढ़ना है, ठीक है। और यहाँ पर उपमा, उत्प्रेक्षा और रूपक, ठीक है, ये तीन जो है आपको पढ़ना है अलंकार में। सारी चीज़ें मैंने पढ़ा दी हैं, आप लोग जाकर देखिए और पढ़िए, ठीक है। रोला अथवा सोरठा छंद की परिभाषा, इसको भी पढ़ा दिया है, ठीक है। आपको और कुछ नहीं पढ़ना है, इसमें सिर्फ दो ही पढ़ना है, ठीक है। नवा जो क्वेश्चन है, उपसर्गों में से किन्हीं तीन के मेल से एक एक शब्द बनाइए, तो आपको यहाँ पर ऐसे ही दिए रहेंगे, ठीक है। इसका भी मैंने video बना दिया है जो इम्पोर्टेंट है, ठीक है, उसको भी जाकर देखिए। यहाँ पर आपको सिर्फ तीन का करना है, ठीक है, और नहीं करना है। जैसे यहाँ देखिए निर्गुण, ठीक है, निर का निर्गुण, निर्भय, इस तरह से, ठीक है। आगे अपमान, ठीक है, अपमान, अपकीर्ति, ठीक है, अधिकार, ठीक है, यहाँ से देखिए अधिकार, अधिकरण, ठीक है, यहाँ देखिए अनुसरण, अयोग्य, ठीक है, इस तरह से इसको लिखेंगे। और अभिशाप, अभिनव, अभिमान, जो भी आपको आए उसको आपको लिखना है, ठीक है। अगला जो है निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रत्ययों का प्रयोग कीजिए, ठीक है। यहाँ पर आपको दो प्रत्यय लिखना है, ठीक है। प्रत्यय यानी पीछे का शब्द जो होता है उसे प्रत्यय कहते हैं, जो आगे का शब्द होता है उसे उपसर्ग कहते हैं। तो यहाँ देखिए तो महत्व, ठीक है, कवित्व, एक एक लिखना है, ठीक है। यहाँ देखिए ममता, ममता, सरिता, जो आपको आता रहेगा लिखेंगे, कोई ज़रूरी नहीं है कि यही सब जो मैं बता रही हूँ वही लिखिए, ठीक है। अगर आपको कुछ और भी आता है जिसका, जिसके पीछे ता आता है तो आप लिख सकते हैं, ठीक है। वट का देखिए सजावट, सजावट, बनावट, ठीक है। और पन का देखिए पन, अपनापन, बचपन, ठीक है। आई का देखिए आई का लड़ाई, पढ़ाई, बुनाई, सिलाई, जो भी आपको आता रहेगा उसको लिखेंगे, ठीक है। चलिए दो नंबर यहाँ पे आपको सिर्फ दो ही करना है, ध्यान रखिएगा, जैसे दो, यही दो, ठीक है, इस तरह से। अगर आप लोगों को कहीं भी कोई मिस्टेक होगी, नहीं समझ में आएगा तो आप लोग जो है पूछ सकते हैं कमेंट में, मैं सारा चीज़ क्लियर कर दूंगी, ठीक है। जो है यहाँ पर देखिए समास, अभी जो है आपका समास में सिर्फ दो ही समास है। ये जो 2020 का जो पेपर हुआ था उसमें सभी समास थे, यानी कर्मधारय, तत्पुरुष सभी थे। लेकिन अभी जो समास आपका 2023 और 22 में चल रहा है वह सिर्फ द्वंद्व, ठीक है, द्वंद्व और द्विगु चल रहा है, ठीक है, द्वंद्व द्विगु, यही दो समास आपके चल रहे हैं। तो यहाँ पर आपके जो समास हैं यह आपका द्वंद्व है, ठीक है, द्वंद्व, और ये जो है द्विगु है, ठीक है, और वो सब तत्पुरुष और कर्मधारय बहुव्रीहि यहाँ से हैं, ठीक है, जो आपको पढ़ने नहीं हैं। और घ देखिए, निम्नलिखित में से किन्हीं दो के शब्दों के दो शब्दों के तत्सम रूप लिखिए, ठीक है। तो यहाँ पर तत्सम रूप यानी कि आपका जो ये है, ठीक है, जो आप यहाँ पर देख रहे हैं ये तद्भव है, आपको तत्सम रूप लिखना है। तो तत्सम सावन का होगा श्रावण, ठीक है, दो का ही लिखना है, मैं यहाँ पे सभी का बता रही हूँ, लेकिन आपको सिर्फ दो करना है। पाख का पक्ष होगा, ठीक है, पाख का पक्ष होगा। नेह का स्नेह, घी का घृत, ठीक है। बरखा का देखिए बरसा, ठीक है, इस तरह से। अगला देखिए दो नंबर यहाँ से दो ही करने हैं, दो नंबर आपको यहाँ से मिल जाएंगे। इसको देखिए, निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्दों के दो दो पर्यायवाची लिखना है, ठीक है, आपको सिर्फ दो का करना है। जैसे देखिए जल का पानी, ठीक है, तोय, इस तरह से, ठीक है। और नदी का जैसे सरिता, ठीक है, इस तरह से। आग का अग्नि, दहन, ठीक है। अश्व का सारंग, घोड़ा, ऐसे आप कर सकते हैं, ठीक है। दो दो पर्यायवाची करना है, सिर्फ दो का करना है और दो दो पर्यायवाची करना है, ठीक है। दसवां क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किन्हीं दो में संधि विच्छेद कीजिए और संधि का नाम लिखिए, ठीक है। तो आपको दो का संधि विच्छेद करना है और संधि का नाम भी लिखना है, ठीक है। जैसे पूछेगा प्रश्न को ध्यान से पढ़िएगा, जो पूछा जाए वही जवाब दीजिएगा। सदा का सदैव होगा, वृद्धि संधि है, ठीक है, वृद्धि संधि। और अत्यंत, अतिधन अंत यानी अत्यंत, ठीक है, यह आपकी यण संधि है, यण वृद्धि, यही दो हैं। फिलहाल 2023 में सिर्फ आपको यण संधि पढ़नी है, ठीक है। यहाँ प्रति उत्तरम, प्रतिधन उत्तरम का प्रत्युत्तरम, ठीक है। और देव्याज्ञा, देवी धन आज्ञा का होगा, यहाँ देखिए देव्याज्ञा, ये आपकी जो है यण संधि है, ठीक है। जहाँ पर आधा शब्द आएगा वहाँ पर यण संधि होगी। अत्रैव का ये आपकी वृद्धि संधि है, ठीक है। आगे देखिए इसका आपको करना है, ठीक है। इसको मैं आपको बता दूंगी कैसे आपको ट्रिक के साथ करना है, ठीक है। दो नंबर यहाँ पर आपको दो कर, करेंगे, ठीक है, आपको दो नंबर मिलेंगे, ठीक है। एक एक के लिए एक एक नंबर मिलेगा। और धातु का भी करेंगे, धातु लकार पुरुष वचन का उल्लेख कीजिए, तो इसका भी आपको दो ही करना है, ठीक है। इसके लिए भी आपको दो नंबर मिलेंगे। घ का देखिए, निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद कीजिए। जैसे देखिए, सभी लोग सुखी हों, सर्वे भवन्तु सुखिनः, ठीक है, इस तरह से दो का करना है, ठीक है। ग्यारहवां जो प्रश्न है निबंध का है, निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए, ठीक है। एक विषय पर आपको निबंध लिखना है। यहाँ पर पांच विषय दिए गए हैं, किसी एक पर जिस पर आपको अच्छे से आता हो, नेता पर आता हो नेता पर लिखिए, यात्रा पर आता हो यात्रा पर लिखिए, आपको जो अच्छे से आता हो। इसमें कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है, जो आपको लिखना ही होता है। भूमिका, ठीक है, भूमिका डाल के उसके बाद आपको वातावरण डालना ज़रूरी होता है। इस तरह से उपसंहार डालना ज़रूरी होता है। कुछ हेडिंग्स इंपॉर्टेंट हैं, निबंध भी लिखना मैं बता दूंगी आप सभी को, तो बेफिक्र रहिए, सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। यहाँ पर सबसे ज़्यादा नंबर मिल रहे हैं आपको, कम से कम तीन पेज का निबंध होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। बारहवां जो क्वेश्चन है, सबसे लास्ट क्वेश्चन जो है बारहवां, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर, यानी कि आपके जो है जिला में जो भी, यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारे खंड काव्य हैं, देखिए बहुत सारे खंड काव्य हैं, लेकिन जो आपके जिला में होगा वही आपको करना है। जैसे कि देखिए आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, सिलेबस का video अगर देखेंगे, मैंने प्लेलिस्ट में सेव किया है, तो हिंदी के सिलेबस का video देखेंगे, उसमें आपको जिला भी दिया हुआ है कि कौन से ज़िले के लिए कौन सा खंड काव्य पढ़ना है, ठीक है। जिला आपके घर का नहीं लेना है, आपके कॉलेज का लेना है, ठीक है। उसके लिए आपको तीन नंबर मिलेंगे, एक क्वेश्चन करना है, उसके लिए तीन नंबर मिलेंगे, एक क्वेश्चन करना है, ठीक है। सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर आपको हिंदी से रिलेटेड सभी चीज़ें मिलेंगी। और video की जानकारी अच्छी लगी हो, पेपर अच्छे से आपको समझ में आ गया हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी जो है 2020 का पेपर मिल जाए, क्योंकि दो सभी सन के पेपर मिलना उतना आसान नहीं होता है। किसी भी तरह से आपको मिल रहा है, अगर आपको मिल गया है तो दूसरे का भी भला कीजिए, दूसरे को शेयर कर दीजिए, उसका भी भला हो जाए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में अगले पेपर के साथ।